मैं साथ एकड़ की खित्ती करता हूँ और पिछले तीन चार सालों से गेहूं की अच्छी क्वाल्टी के लिए गेलीलियो वे स्प्रे करता हूँ बाली आने के टाइम पे और मेरे गेहूं में हड़ी रोग जैसी कोई विमारी नहीं आती जिसके कारण मेरा गेहूं बीज क्व क्वाल्टी ऐसी होती है कि मंडी में डालते ही धाले मेरा गेहूं बिखता है अब मेरे गेहूं के जब मैं स्परे करता हूँ तो उसका तना अरा बरा और लंबे समयillah तक हया बरा रहता है ूस Kenneth Christmas में का दाना दाना पूरी तरह भरता है और दी वालियां भी एक समान खेत सारा बार निकलता है दाने अच्छी क्वाल्टी के और दानों का भराव भी पूरा होता है इसी लिए मेरा गहूं सबसे अच्छा होता है पैदा तीन चार साल से मेरा गहूं बहुत अच्छा पैदा होता है मैं किसान भाईयों को कहना चाहूंगा जी जैसे कि अब एक दो साल से टेंपरेचर ज्यादा बढ़ जाता है एक दम तो इस दवाई को जुरू इस्तेमाल करने से दस दिन पंदरा दिन गहूं की जो नाली है वो ज्यादा हरी रहेगी और उस हरी रहने से इसका दाना दाना भरने में टाइम पूरा होगा इसलिए इस दवाई का इस्तेमाल ज्यादा टेंपरेचर में जरूर करें इससे कि हमारे गहूं की वो दाना दाना भरने के लिए पूरा टाइम मिल जाए जान भाईयों झाल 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 झाल